जय हिंद फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Pramod sir Varanasi में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Data Communication. कंप्यूटर का एक छोटा सा टॉपिक है डेटा संचार, Data Communication. फ्रेंड्स, यह एक ऐसा टॉपिक है, यहाँ से डेफिनेटली एक से दो प्रश्न आपको एग्जाम में देखने को मिलते हैं। तो वीडियो के एंड तक आप लोग बने रहिएगा। Data Communication से आज के बाद कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा, क्योंकि इस सेक्शन में Data Communication वाले वीडियो में हम इस प्रकार बिल्कुल आसान भाषा से समझाएंगे ताकि आप एग्जाम में आंसर तक तुरंत पहुंच जाएं। और जो यहाँ पर हमने एग्जाम्पल लिखा है, जो थियरी सेक्शन है, बस इतना आप अच्छे से दिमाग में रखिए, आपके कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होंगे, चाहे जो भी आप प्रैक्टिस सेट मारिए या एग्जाम में आप क्वेश्चन करिए। और लास्ट मैंने पी वाई क्यू क्वेश्चन भी रखा है, लास्ट में जो प्रीवियस एग्जाम में पूछे गए हैं तो उसको भी आप खटाखट सॉल्व कर देंगे। तो बस वीडियो के एंड तक आप लोग बने रहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले बात करते हैं Data Communication यानी डेटा संचार क्या होता है। तो बिल्कुल आसान भाषा में समझेंगे। जैसे मान के चलिए आपके पास कंप्यूटर है, ठीक है, कंप्यूटर है और Data Communication क्या होता है, दो या दो से अधिक कंप्यूटर केंद्रों के बीच डिजिटल माध्यम से या एनालॉग डेटा से स्थानांतरण करना होता है, तो यह आपस में एक संचार चैनल से जुड़े होते हैं, ठीक है। यानी अगर आपको डेटा ट्रांसफ़र करना है तो यह एक दूसरे से कनेक्ट रहेंगे। मान के चलिए यह ए, ठीक है, एक मिनट, यहाँ पर ए बी सी, यहाँ पर तीन कंप्यूटर हैं और डेटा आपको ट्रांसफ़र करना है तो यह एक दूसरे से कनेक्ट रहेंगे, तो आप डेटा को ईजिली ट्रांसफ़र कर सकते हैं। देखिए, आप डेटा को अगर आया कनेक्शन से नहीं जुड़ा रहेगा तब भी आप डेटा को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, वायरलेस मेथड से, ठीक है, वायरलेस से आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। जैसे आप ब्लूटूथ से किसी एक मोबाइल से दूसरे मोबाइल में गाने को लेते हैं या पीडीएफ को सेंड करते हैं, तो ये क्या है, या डेटा केबल से जुड़ा होता है, नहीं जुड़ा होता है, या वायरलेस मेथड से होता है। तो यानी डेटा का कम्युनिकेशन क्या हो गया, या वायरलेस मेथड से भी हो सकता है और यहाँ पर वायर से भी हो सकता है। तो Data Communication दो या दो से अधिक कंप्यूटर केंद्रों के बीच डिजिटल या एनालॉग डेटा का स्थानांतरण है जो आपस में संचार चैनल से जुड़े होते हैं। और जो Data Communication होते हैं यह तीन प्रकार के होते हैं, ठीक है, यह तीन प्रकार के हैं, कौन कौन से, Simplex, Half Duplex और full Duplex. और यहीं से बार बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Simplex का मतलब क्या हो गया, देखिए Simplex का मतलब हो गया इसमें डेटा का प्रवाह एक ही दिशा में होता है, ठीक है। यहाँ पर देख रहे हैं एरो, यहाँ पर डेटा का प्रवाह केवल एक ही दिशा में होगा। मान के चलिए ए नामक कंप्यूटर या बी नामक, ठीक है, यहाँ से अगर डेटा का ट्रांसफर करेंगे तो केवल एक ही दिशा में होगा, तो यह Simplex हो जाएगा। जैसे एग्जाम्पल क्या है, कीबोर्ड। कीबोर्ड क्या है, अगर कीबोर्ड में आप कुछ भी टाइप करते हैं तो जैसे आप टाइपिंग करते हैं तो टाइपिंग करेंगे, आपको लैपटॉप में जिस पर आप टाइपिंग करते हैं उस पर आप देखते हैं, ठीक है, लेकिन आप उधर से रिस्पांस कुछ नहीं आ सकता है। यहाँ से आप केवल टाइप कर सकते हैं, उधर से कुछ रिस्पांस नहीं आ सकता है। उसी प्रकार मॉनिटर हो गया, रेडियो हो गया। जैसे रेडियो पर आप गाना सुनते हैं तो रेडियो पर जब आप गाना सुनते हैं केवल आप सुन सकते हैं और यहाँ से कुछ आप कर नहीं सकते हैं, ठीक है।
तो उसे कहते हैं यहाँ पर Simplex कहते हैं। टेलीविज़न, टेलीविज़न आप देखते हैं, मूवी देखते हैं, पिक्चर देखते हैं, आप केवल देख सकते हैं, उसमें आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपके एग्जाम्पल हो गए Simplex के। जैसे यहाँ पर देखिए कीबोर्ड, कीबोर्ड है ना, तो याद रखिएगा जो एग्जाम्पल करवा रहे हैं यही एग्जाम्पल बार बार पूछे जाते हैं, तो अच्छे से याद रखिएगा जो कीबोर्ड है ये Simplex है, क्योंकि जब आप टाइप करते हैं कुछ भी तो यह यहाँ पर लिखता चला जाएगा, ठीक है, लिखता चला जाएगा और यहाँ पर आप कुछ भी नहीं कर सकते, वहाँ से कुछ भी आप नहीं कर सकते हैं यहाँ से। तो ये आपका हो गया Simplex. गाना सुन लिया आपने, ठीक है, रेडियो पर आपने गाना सुना, केवल आप सुन सकते हैं, इसमें आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं। टेलीविज़न आप पिक्चर देख सकते हैं लेकिन आप कुछ कर नहीं कर सकते हैं। तो ये आपके Simplex के उदाहरण हो गए। चलिए दूसरा है Half Duplex. Half Duplex में क्या होता है, इसमें डेटा का प्रवाह दोनों दिशाओं में होता है, ठीक है, देख रहे हैं यहाँ पर दोनों दिशाओं में होगा, ठीक है, लेफ्ट से राइट भी होगा, राइट से लेफ्ट भी होगा, लेकिन किंतु एक समय में किसी एक दिशा में ही डेटा का प्रवाह होता है। यानी एक समय में आप केवल एक प्रक्रिया ही कर सकते हैं जब तक कि वह प्रक्रिया पूरी ना हो जाए। जैसे इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है वाकी टॉकी, ठीक है, वाकी टॉकी इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है। और इसमें क्या होता है, डेटा का प्रवाह दोनों दिशाओं में होता है, किंतु एक समय में किसी एक ही दिशा में डेटा का प्रवाह होता है। जैसे आप देखते होंगे जो ट्रैफिक वाले होते हैं, पुलिस वाले होते हैं, आप देखते होंगे जो वायरलेस में, ठीक है, वायरलेस में बोलते हैं, वाकी टॉकी में बोलते हैं, तो एक बार जब बोल देते हैं, ठीक है, वह तब तक नहीं दोबारा बोलते हैं जब तक कि वहाँ पर डेटा पहुँच नहीं जाता, ठीक है। जैसे यहाँ पर बोल देंगे मेजर ओवर, ठीक है, या कुछ भी पूछना होगा कि मेजर ओवर यानी कुछ डेटा पहुँच गया या नहीं पहुँच गया, तो उसके बाद उधर से तब जाके रिप्लाई आता है। यानी एक बार में केवल आप एक समय में केवल एक बार ही कर सकते हैं डेटा का प्रवाह, बस। तो वाकी टॉकी अच्छे से याद रखिएगा कि एक समय में जब डेटा का प्रवाह एक तरफ हो तो उसे हम कहते हैं वाकी टॉकी। इसमें डेटा का प्रवाह दोनों तरफ ही होता है, लेकिन एक समय में किंतु एक दिशा में ही होगा। चलिए वाकी टॉकी इसका एग्जाम्पल याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट है full Duplex. तो full Duplex क्या होता है, जैसे इसमें क्या होगा, इस चैनल से डेटा का प्रवाह दोनों दिशाओं में एक साथ होता है, ठीक है, दोनों दिशाओं में एक साथ होता है। जैसे मोबाइल फ़ोन, जैसे आप किसी को फ़ोन लगाते हैं, आप इधर से बात कर रहे हैं, वह उधर से बात कर रहा है, ठीक है, तो ये क्या हो गया, मोबाइल फ़ोन हो गया full Duplex का उदाहरण। वीडियो कॉलिंग क्या हो गया, वीडियो कॉलिंग भी full Duplex का उदाहरण है। जैसे यहाँ पर आप एग्जाम्पल के माध्यम से देखिए, एग्जाम्पल अब मैं आपको अच्छे समझ में आएगा। यहाँ पर वीडियो कॉलिंग बात हो रही है, यहाँ से कोई है, मान लीजिए इधर से वीडियो बात कर रहा है, उधर से वह बंदा बात कर रहा है, ठीक है, यानी दोनों तरफ से बात हो रहा है और एक ही समय में, ठीक है। जब इस चैनल में डेटा का प्रवाह दोनों दिशाओं में होता है, एक साथ होता है, तो इसे हम कहते हैं full Duplex कहते हैं।
अच्छे से याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है और इसके एग्जाम्पल ही बार बार पूछे जाते हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं इसके एग्जाम्पल ही बार बार पूछे जाते हैं। तो डेटा संचार यानी Data Communication तीन प्रकार के होते हैं, Simplex, Half Duplex और full Duplex. Simplex में क्या होता है, कीबोर्ड आता है, मॉनिटर आता है, रेडियो आता है, टेलीविज़न। इसमें आप केवल देख सकते हैं, सुन सकते हैं और कुछ कर नहीं सकते हैं। Half Duplex में क्या होता है, इसमें डेटा का संचार दोनों दिशाओं में होता है, लेकिन एक समय में केवल एक ही दिशा में होता है। जैसे वाकी टॉकी, वाकी टॉकी में जैसे एक बार ए, कोई पुलिस ऑफिसर बोल देगा, उसके बाद लास्ट में जब तब तक नहीं बोलेगा जब तक वह वहाँ पहुँच नहीं जाता, उधर से रिप्लाई नहीं आ जाता, ठीक है। तो ये वाकी टॉकी हो गया। full Duplex में क्या होगा, इस इस चैनल में डेटा का प्रवाह दोनों दिशाओं में एक साथ होता है, उसे full Duplex कहते हैं, जैसे मोबाइल फ़ोन और वीडियो कॉलिंग। अब यहाँ से हम लोगों ने समझ लिया है। अब देखते हैं प्रीवियस क्वेश्चन हम लोग का कितना अच्छे से सॉल्व होता है। चलिए पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन पूछ रहा है टेलीविजन ट्रांसमिशन निम्न में से किसका उदाहरण है। देखिए टेलीविजन ट्रांसमिशन किसका उदाहरण है, तो अभी हमने बताया टेलीविजन जो है Simplex कम्युनिकेशन का उदाहरण है। क्यों उदाहरण है, क्योंकि यहाँ पर हम लोग क्या कर सकते हैं, टेलीविजन को देख सकते हैं, रेडियो को सुन सकते हैं, टाइपिंग कर सकते हैं, इसमें कुछ चेंजमेंट नहीं कर सकते, उधर से कोई रिप्लाई नहीं आ सकता है, ठीक है। तो ये हो गया आपका टेलीविज़न, Simplex हो गया। दूसरा है कंप्यूटर और कीबोर्ड के बीच संचारण में किस ट्रांसमिशन का उपयोग होता है। देखिए कंप्यूटर की बात करें या कीबोर्ड की बात करें तो सिंपल सी बात है, हमने कीबोर्ड की बात किया था, यहाँ पर Simplex ही होगा, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए Simplex. दूसरा यहाँ पर एक उदाहरण है। तीसरा क्वेश्चन देखिए, ये भी उत्तर प्रदेश पुलिस में पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प है अर्धद्वैध संचार उपकरण यानी Half Duplex कम्युनिकेशन डिवाइस का उदाहरण है। तो Half Duplex का सबसे बेस्ट उदाहरण कौन सा है, वाकी टॉकी है। क्या है, वाकी टॉकी है, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ से फ्रेंड्स अब आपके कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होंगे, बस इस एग्जाम्पल को अच्छे से याद रखिएगा। जो एग्जाम्पल हमने करवाया है इस एग्जाम्पल को अच्छे से याद रखिए, इससे बाहर आपको कुछ भी क्वेश्चन नहीं याद रखना है। Simplex में आपको keyboard, monitor, radio, television, half duplex में वाकी टॉकी और full Duplex में क्या रखना है याद, मोबाइल और वीडियो कॉलिंग, ठीक है, मोबाइल फ़ोन और वीडियो कॉलिंग, इसको अच्छे से याद रखिएगा। बस यहाँ से आपका कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। और फ्रेंड्स एक ज़रूरी सूचना है कंप्यूटर की ई बुक के रेफरेंस में, और यहाँ पर देखिए आने वाले टाइम में junior assistant, stenographer, VPO, forest guard सभी के Exam कंटिन्यू लगे हुए हैं। स्टेनोग्राफर का भी Exam लगा हुआ है और स्टोर कीपर का भी। तो इसके लिए देखिए कंप्यूटर बिल्कुल हैंड रिटन तैयार किया गया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से सिलेबस को डिजाइन किया गया है और यूपी जीके भी है, ठीक है, यूपी जीके भी है, यहाँ पर सिलेबस देख सकते हैं, बहुत अच्छे तरीके से डिजाइन किया गया है। तो ज़्यादा जानकारी के लिए कैसे बुक को लेना है, नीचे वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लीजिए और डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेकआउट करेंगे तो वहाँ पर बिल्कुल डिटेल से बताया गया कैसे इस बुक को परचेज कर सकते हैं। तो आज का हम लोग का टॉपिक बिल्कुल कंप्लीट हो गया है इस टॉपिक के साथ, ठीक है, इस टॉपिक के साथ आपका एक से दो नंबर भी कंफर्म हो गया है। तो फ्रेंड्स ये रही आज की वीडियो, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।